इस वीडियो में स्लीव के बारे में बता रही हूँ। तो देखिए मैंने एक गोल्डन कपड़ा लिया है और देखिए स्लीव मैंने कट कर लिया है। साइज़ बता देती हूँ। लंबाई साढ़े नौ इंच ली है और इसकी विड्थ नौ इंच ली है और इसकी जो मोहरी है फाइव पॉइंट फाइव इंच है तैयार में। और अभी हम डिज़ाइन देते हैं। तो सबसे पहले हम डिज़ाइन जो है अस्तर पे दे लेंगे, साइड में रख देते हैं कपड़े को। तो इस तरीके से ये डबल फोल्ड कर रखा है, दोनों स्लीव का डिज़ाइन एक साथ ही कट हो जाएगा। तो देखिए ऊपर की तरफ हम 2.5 इंच छोड़ देते हैं और जो हम डिज़ाइन देंगे यहाँ से लेके वन इंच तक एक लाइन ड्रॉ कर लिया है और यहाँ से मैंने पाँच इंच तक ये लाइन ड्रॉ कर लिया है, ये बॉक्स बना दिया है। अभी हम यहाँ पे जो डिज़ाइन देने वाले हैं तो एक इंच हमने यहाँ पे लिया है और सिंगल करेंगे तो दो इंच हो जाएगा। तो सेम आपको दो इंच ही यहाँ पे इस तरीके से इसकी बॉक्स बना देना है। सेम दो इंच दो इंच ले लेंगे और एक इंच का यहाँ पे ये बॉक्स आ जाएगा इस तरीके से। तो डिज़ाइन जो एक यहाँ डिज़ाइन रहेगी और एक डिज़ाइन यहाँ पर रहेगी, ये पार्ट हमारा इसी तरीके से प्लेन रहेगा। अभी इसकी शेप दे देते हैं। अभी दो इंच जो लिया है इसके बीचों बीच एक इंच पे मार्किंग कर देंगे, इसके बीचों बीच एक इंच पे मार्किंग कर देते हैं और यहाँ पे भी एक इंच का इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। सेम ऊपर वाले साइड में भी। अभी इसमें हम डिज़ाइन देते हैं। ये एक इंच है, यहाँ पे हम इस तरीके से कोने में मार्किंग कर लेंगे और यहाँ से यहाँ। तो देखिए इस तरीके के ये बॉक्स बन गए। अभी हम इसकी शेप देते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से रख लेते हैं जिधर हमारा हाथ सीधा पड़े। तो जो ये हमने लिया है यहाँ से लेके इस तरीके से क्रॉस में एक मार्किंग कर देंगे और सेम इस साइड में भी। और ये एक इंच तो एक्स्ट्रा है हमारा, इसको तो कुछ नहीं करना है। और यहाँ से फिर से इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देते हैं इस बॉक्स में। तो ये हमारे दो कट रहेंगे यहाँ। ये डिज़ाइन इस तरीके से ये हमारी शेप आ जाएगी। अभी कट कर लेते हैं। तो देखिए ये कट हमारे कुछ इस तरीके से आ चुके हैं। अभी जो ये ड्राफ्ट निकला है इसी को रख के हम इसके लिए कैनवास और पट्टी दोनों चीज़ कट कर लेंगे। देखिए मैंने कैनवास को फोर फोल्डिंग कर लिया है, दोनों कट के लिए एक साथ ही कट हो जाएगा। और जो ये अभी ड्राफ्ट निकले हमारे, इन ड्राफ्टों को इस तरीके से हम रख लेंगे यहाँ पर और सेम इसको कट कर लेंगे। और इसकी चौड़ाई जो है आधा इंची लेंगे, ज़्यादा नहीं ले रहे। तो देखिए इस तरीके के ड्राफ्ट तैयार हो जाएंगे। सेम कपड़ा कट कर लेते हैं। देखिए मैंने कैनवास भी कट कर लिया, कपड़ा भी। कपड़ा मैंने आधा इंच से थोड़ा एक्स्ट्रा कट कर लिया है। तो यहाँ पे इस कपड़े को एक्स्ट्रा को इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे और जो ये कट है इसको भी कट कर देंगे और फिर इसको स्लीव में फिनिशिंग देंगे। तो अभी स्लीव में और भी डिज़ाइन देने वाली हूँ, उसके बारे में बता देती हूँ। तो देखिए और डिज़ाइन देने के लिए मैंने ये गोल्डन कपड़ा लिया है, इसका साइज़ बता दें। चौड़ाई मैंने डेढ़ इंच ली है और लंबी पट्टी ले लें। इसको क्या करेंगे हम इस तरीके से पलट देंगे, उल्टा रख दिया है, किनारे पर सिलाई डाल के इसको पलट देंगे तो ये आधा इंच की डोरी हमारी तैयार हो जाएगी। इससे हम इसको डिज़ाइन करेंगे। और देखिए कुछ और कपड़ा लिया है, जितनी आपकी मोहरी है उससे डबल कपड़ा ले लें। तो देखिए इसकी जो चौड़ाई ली है मैंने तीन इंच ली है और जैसे मैंने बताया इसको डबल ले लें जो मोहरी आपकी, इसको इस तरीके से फोल्ड कर दूँगी। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैं इसमें प्लेट डालूँगी तो इस तरीके की फ्रिल तैयार हो जाएँगी और इसकी फिर हम स्लीव में लगा के डिज़ाइन देंगे। साथ ही मैंने स्लीव रख लिया है सीधा पार्ट यहाँ से और ये मोहरी का साइड है और जो हम इसकी फ्रिल तैयार करेंगे तो फ्रिल को पहले हम इस कपड़े पर लगा लेंगे और इसके बाद फिर हम अस्तर लगा के इसकी फिनिशिंग दे देंगे। तो यहाँ पे इसकी गुम सिलाई आ जाएगी और उसके बाद जो हमने ये कट दिए इसकी फिनिशिंग देंगे। तो देखिए जो फ्रिल मैंने बताई थी इस तरीके से मैंने तैयार कर लिया, कपड़े को डबल फोल्ड कर लिया, किनारे पे सिलाई डाल दिया और देखिए यहाँ पे इस तरीके की हम यहाँ पे फ्रिल डाल देंगे और इतना मार्जिन हम डेढ़ इंच के आसपास प्लेन रखेंगे जो कि हमारा सिलाई में चला जाए। तो देखिए कट हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अभी हमने जो कैनवास और पट्टी ली थी उसको मैंने तैयार कर लिया है। अभी स्टिच करते हैं। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे इसको रख लेंगे सेम शेप में और स्टार्ट करते हैं स्टिच। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर पलट दिया है तो अंदर की तरफ इस तरीके से फिनिशिंग आ गई। यहाँ पर तुरपाई कर देंगे और सीधी तरफ देखिए ये हमारा कट इस तरीके से दिखेगा। हम इसके ऊपर भी सिलाई नहीं लगा रहे हैं, हम दूसरा भी डिज़ाइन तैयार कर लेते हैं, फिर इसको आयरन करेंगे। जब डिज़ाइन देंगे उसी समय स्टिच डाल देंगे। तो देखिए मैंने इसको आयरन कर दिया है, देखिए कितनी अच्छी शेप आ चुकी है। और देखिए मैंने ये ग्रीन कलर का कपड़ा लिया था, एक इंच चौड़ा, उसको पलट के ये पट्टी तैयार कर ली है और इसकी लंबाई मैंने दो इंच ली है। आप इतनी लंबाई ले लें जो हमारी ये कट है, कट में यहाँ पर फिनिशिंग में आ सके। तो देखिए इस डिज़ाइन ये जो डोरी है इसको हम इस तरीके से जो ये कट का सेंटर है यहाँ पे रख लेंगे और सेम इस साइड का कट का सेंटर है यहाँ पे रख लेंगे और जो दूसरी डोरी है उसको इस तरीके से रख लेंगे। देखिए ये डिज़ाइन यहाँ पे इस तरीके से दिखेगी। सेम नीचे की तरफ स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे अभी स्टार्ट करते हैं stitching. यहाँ पे इस तरीके से ये डोरी हमारी आ चुकी है। अभी यहाँ पे जब हम तुरपाई करेंगे तो इसके साथ ही हमारी ये डोरी की भी स्टिच हो जाएगा। हम इसी तरीके से दूसरे साइड में design स्टिच कर देते हैं।
तो देखिए ये दोनों डिज़ाइन मैंने स्टिच कर दी हैं और ये जो गोल्डन कपड़ा लिया था उसकी मैंने डोरी बना ली है, इसकी लंबाई एक इंच ली है। अभी हम यहाँ पे इस तरीके से जो ये बॉक्स हैं दोनों, इसमें से हम डोरी को यहाँ पे निकाल देंगे उल्टी तरफ। स्लीव को उल्टा कर लें। उल्टा करने के बाद यहाँ पे हम इस तरीके से इसकी सिलाई लगा देंगे। इसको फोल्ड करके लगाएंगे सिलाई, जो कि अच्छी फिनिशिंग आ जाए, धागे भी ना निकलेंगे। तो देखिए ये यहाँ पे अच्छे से तैयार हो चुकी है। अभी दूसरा जो लिया हमने पीस, इसको इस तरीके से निकाल देंगे दूसरे में से। इसको भी यहाँ पे स्टिच कर देते हैं। यहाँ पर अभी जो हमारी ये फ्रिल है, यहाँ पर भी जो ये फ्रिल है इनको हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे भी एक एक मोती स्टिच कर देंगे। तो ये डिज़ाइन जो हमारी कुछ इस तरीके से दिखेगी। तो देखिए इस फ्रिल को यहाँ पे इस तरीके से पलट देंगे और जो ये मोहरी है यहाँ पे एक मैं गोल्डन कलर की लेस लगाऊंगी, आप कोई भी लेस लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको फ्रिल को पलट देती हूँ। देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन आ जाएगी और फिर से हम इस तरीके से पलट देंगे। जैसे मैंने बताया यहाँ पर लेस लगा देंगे, बाद में फिटिंग कर। देखिए जो मोती मैंने यहाँ पर स्टार्ट किए थे वो पूरे राउंड में स्टिच कर दिए हैं। जैसे मैंने बताया था यहाँ पर मैंने लेस लगा दी है, थोड़ा सा पाइपिंग जैसा छोड़ दिया है, आधा इंच से थोड़ा कम। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये डबल लुक आ रहा है, गोल्डन भी दिख रहा है, ग्रीन भी दिख रहा है और ये फ्रिल भी हमारी इस तरीके की डिज़ाइन में दिख रही है। और यहाँ पर जो हमने ये डिज़ाइन बनाई थी देखिए कितनी सुंदर लग रही है, ऊपर की भी नीचे की भी। और मैंने इसकी साइड फिटिंग कर दी तो आप देख रहे हैं कितना सुंदर लुक आ रहा है। तो आप इस आसान तरीके से सुंदर सी स्लीव डिज़ाइन बना सकते हैं ब्लाउज।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.